कि हांते स्टुडेंट्स आप कैसे हैं मुझे पूरा विश्वास है आप अब बच्चे होंगे तो देखें आज हम किलास एक में कि फर्स्ट चैप्तर में टॉपिक है रेशनल नमबाद तो हम रेशनल नमबाद के बारे में आ संदेंगे तो साथ से पहले हम संदेंगे कि बातीस रेशनल नमबाद रेशनल नमबर होता क्या है अनमबर भीच कैन भी रिटिन इन दा प्रॉव प्यू आई क्यू किसी भी नमबर को पी अपॉन की प्यूदिटी फॉब में रिख दिया जाए उसे हम rational number कहते हैं इसमें एक condition होती है Q not equal to zero Q is always not equal to zero and P may be zero P zero हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है बट Q कभी भी zero नहीं होता तो यह ही condition है इसमें negative positive का कोई ही सुन नहीं है आपको यह समझता है मैंने लिखा zero upon one यह इसमें लिखा रहा है इसमें P को मैंने zero लिखा है तो P तो zero हो करता है Q zero नहीं हो करता है तो यह rational number है आप रहेंगे कि यह तो नहीं है तो यह P होन क्योंका वे इसमें P है क्यों नहीं है तो आप अभी चाहते हो 1 तो हम left खब लेते हैं न तो 1 तो कभी भी denominator में left किया जा सकता है always understood value 1 यह तो शुपी रहने है अगर मैंने negative पी उसका दुमाए बसका तब भी यह rational ही है बस इससे कोई problem नहीं है किसी भी number जिससे भी आप P on Q की पॉप में देख सकते हो वे सभी number आपके rational number होंगे यह number can be written in the form of P on Q but Q not equal to 0 यह rational numbers हो गया इसमें होता है positive rational numbers and negative rational numbers जस्ट मैंने एक जामन पे संगाए था अगर negative का sign है तो negative rational number हो गए positive का है और बसकी हो गए अगर दो जगा negative है तो भी positive हो जाएगा तो यह positive rational numbers and negative rational numbers यह सभी numbers को आप जो so काते हैं तो negative और positive के उसकी symbol बट बेंड करता है कि माइनस का symbol है किसी का भी symbol नहीं है तो अंडरेशो डालवेश पिलस symbol तो उसमें पिलस का symbol छिपा रहता है अब हम रिप्रजेंट दा नंबर लाइन अब हम तब देगे किसी भी नंबर को हम लाइन पर कैसी रिप्रजेंट करेंगे तो देखिए में आज इदिया 2 upon 3 मुझे ये नंबर एक लाइन पर रिप्रजेंट करना है तो आप सबसे बड़ी स्केल से एक लाइन ड्रो करेंगे ये लाइन ड्रो करेंगे आप ये जीरू आप सबसे बड़ी पर्म ये टू स्टाइप इस रोटिक करेंगे आपको कभी भी किसी भी rational नंबर को लाइन पर रिप्रजेंट करना हो इस के लिए आप़को ड्रो क्या है? इस में ड्रो क्या है? इस में ड्रो क्या है 3 और इस 3 को ही इसा पेंग पार समझना है कैसे? ये जीरो टू बड़ पर थे इस जीड़ो टूपले आपको त荷ी निरी फार्ट औरप्र पार्स मेट करसा है जिपना भी अधी डिषी होगा वही आपको उस पार्ट में डिवायट करना है कि यह दिखाए कर्तुस भाई थी कांबद मेट करिए वन तू तो interrupt newborn on यह होगे टूगा ही ते लिए नेक्स समस्किजिए माइनस फाइड उपॉन सेवाइड यह दिदिया गया राक्तू फिल लाइन ड्रोग गिया यह जीव हो गया सबकुत रच यह बन हो गया माइनस पे इधर हमारा यह फूज नहीं होगा मैं लिखा भी नहीं सीगे और इस पेस भी नहीं होडा लिख भी सकते हैं आप नहीं भी नहीं सकते हैं तो कि डिदेटिव देश्टनल नमपर हमारे पास देन अप्लेटर के लिखा है यह देन अप्लेटर के लिखा है तो आपको 0 को मैनस दों की 20 बेस कितने बास करते हैं अब 7 कैसे देखो 1,2,3,4,5,6 होगे सेखो देखो 1 पार्ट 2,3,4,5,6,7 7 पार्ट आपको नमबर लाइब पर इंट किसी भी नेशनल को करना है चाहे वो positive rational number होता है या वो negative rational number होता है आपको उसी के देखो मिलेटर के एकवाटिक उसको divide कर लेना है divide अतिक पार counting करना है 1,2,3,4,5 यह 5 होगे आप यह होगे माइनस 5.7 तो students आप represent करना से लिए किसी भी rational number को हम number line पर किसी भी rational number को हम number line पर इस तरी यह से represent कर सकते हैं तो देखिए अब आगे ध्यां देखिए अब हम properties के वाले में समझते ही properties of rational numbers इससे पहली वाली class में आपने पढ़ा होगा इन property को सभी को आपने इससे first class में पढ़ा होगा 7th class में लेकिन वहांपर rational numbers में नहीं पढ़ा होगा इन्हें integers में पढ़ा होगा आज हमेरे rational numbers में पढ़ेंगे first property है कि कि लोजर्ड प्रॉपर्टी कि लोजर्ड प्रॉपर्टी का means है somehow any two rational numbers is always a rational number हम कभी भी दो rational number ले लेते हैं देखिए मालिए एक rational number is 5 by 2 एक है आपका 3 by 4 कुछ भी लेते हैं negative positive इसका means है a plus b equal to rational sort में मैंने लिख दिया है इसका means ज्या होगा sum of any two rational इसको divide में दिखा देखिए a one c b a four दिखा देखिए ये a one c का मतब rational है ये भी rational है rational plus rational equal to rational sum of any two rational is always equal to rational इसका means है कि लोजर प्रपर्ट्री का कि दो rational नम्हों को एटर के से आपको rational number ये मिलेगा क्यों दिखा आपको चैक करते ही ये 5 about 2 क्या है rational है इसके कोड़ी a number which can be written ये इता फॉब प्यूब क्यूब ये प्योब प्यूब की प्यूब ये भी प्यूब प्यूब की फॉब है इन दोनों का Lcm ने आगया 4 2 से डिवाट रियास्पे 2 तूज़ा 4 2 तूफ़ाइट 10 प्लस 4 बज़ा 4 बन प्रिज़ा 3 यह आगया अंसरा का 30 माई को, देखो यह भी रिष्णल था, यह भी रिष्णल था और यह भी रिष्णल आ गया, तो रिष्णल प्लास रिष्णल इकल्ट वालवेश, रिष्णल होता है, इसे हम खिलोजर प्रपरट्टी कहते हैं, इसके बाद, इसे देज़ें, इसका बीज है, रेशनल समत आवन, एड आवनुटू, इपल टू हुझाएगा आवनुटू, आप कभी भी टू रेशनल लंबर्स को एड करेंगे, और उनका ओडर चेंज करते हैं, रिवर्स करते हैं, आंसर में कोई भी एफेट नहीं आई रा देहीं, यह रिणे सिर बाद, इस बाद पोर्ण 2, प्लस बाद पोर्न 3, आपडरिया, अरब यहां, आवन आ पीनिज है, रेशनल, यह हैं रेशनल, यह हैं पर रेशनल, यह हैं सानल नमार, सेकिंड रेशनल नमार, एड ट्या इसको 6 एसके हैओ, टू double mac s, 236, 3- तो समझा गया, Rh1 plus R2, R2 plus R2, अगर हम ने रेच्टब परस्ट को अड़ दिया, मैंने रेच्टब परस्ट को ओ गया, रेच्टब का आंज़ार तो है रहो भूविया रह पर रहे आंज़ार कोई प्रफटी होगा, Community Property यही होती है कि R1 में R2 प्लाइट करो क्या है कि भ्यान हो तो आंजर पर को इपेक्ट ही होगा इसके बाद आपका नेश है Associated Property इसका Means and instruments R1 प्लस R2 प्लस R3 इकल R1 प्लस R2 प्लस R3 तेकि पहले आपने क्या लिखाए है मैंने आपके थी रिष्टे नमर सिखाए लेकि इसका Means दख्यादों पश्टू को पहले एड़ करें या बर पश्टू को नाजर लुपाइट करें आपको प्लस को इपेक्ट नहीं होगा अगर आप पहले दो रिष्टे नमर को एड़ करेंगे उसके बाद इसको एड़ करेंगे या इसके इनको एड़ करेंगे उसके बाद इसको एड़ करेंगे तब भी आंसर वहीं रहेगा इसे बोलेंगे associated property, यह की समझ लेजे, 1.2, 1.3, 1.4, यह कोई नंबर है, R1, R2, R3, यह थिरी national नंबर से, यह थिरी national नंबर से क्यों है, मैंने पहरे इनको एड़ गिया, 1.2, 1.2 यह एड़ गिया, LcM 6, 2.3 यह 6, 3.2 यह 6, and plus 1.4, 5.6, plus 1.4, LcM again 12, 6.2, 2.5, 10, 4.3, and 13.12, अब इसमों देखो, सेम नहीं लिए, देखो मैंने रवादा से इसी लिखिया, यह 1 by 2, 1 by 3, 1 by 4 को लिखा, लेकिन अब मैं इसे एंट दुना पहले हो, 1 by 2 इस, अब इसमों 3 by 4, 12, then 4 by 4, 3 by 3, and 1 by 2 plus 4, 3 by 7 by 12, then again else in 12, 2 by 6, 12 plus 7 by 13 by 12. आप देखे, मैंने रिखाता, एक से शेटी प्रोपर्टी का में इसना, कि यदि हम आर्गों में आर्गोएट करें, मना फर्स्टली समप पस्टू रेशनल नमग, और अटर दाएट थर्ड रेशनल नमग करें, यहां पार लास्टू रेशनल नमग करतें, उसके बाद इसको देखिए, वही काम मैंने दिए, पहरे अटर नमग करें प्रोपर्टी थिसके बाद, तीस्ते नमग करें गा, यहां पत पार लेखो, उसके बाद फ़कर रहे दो, थैया लेकिन आथर कवे आ रहरे है? आथर करें से कोई प्रोपर्टी है, यह एसोस्याथी प्रोपोर्टी ह तो आप associated property से बज़े, इसके बाद एकी test, additive identity, इसका means students, r1 plus 0, या आप तो होगता 0 plus r, people to always r, अगर आप किसी भी rational number में, 0 को add करते हो, when the add of any rational number to 0, then always equal to a rational number itself, आपको वही rational number मिल जाएगा, जिसको भी add करना है, जैसे 1 by 3 rational number है, इसमें 0 add किया, तो आप सानी 1 by 3 ही आएगा, 0 है, 1 by 3 एट किया, 1 by 3 ही आएगा, आपका कही रिशन तो आपको भुलेगा, 0 से कोई भी प्रिक नहीं आएगा, इसे हम additive identity होते हैं, इसके बाद है additive inbox, इसका means students, r1 plus minus r1, triple to 0, इसका means होगया, कि sum of any two rational number, sum of any two rational number, is always equal to 0, then both rational numbers are additive numbers, वो एक दूसरे के additive numbers होगे, कैसे, जैसे 1 by 4 है, और plus minus 1 by 4 है, आप इसको solution करेंगे, तो 0 आएगा, 1 by 4 का additive inverse यह होगया, जिसका inverse ही होगा, question में पुछ ले जाए, additive inverse of 5 by 7, तो इसका उना जाएगा, minus 5 by 7, अगर positive का है, तो negative नाएगा, और negative का है, तो positive नाएगा, तो students, यह इसकी property है, आज हूने इस topic के अदर, rational number क्या होते हैं, उनके examples कैसे लिजना है, Q के उपर possibility क्या है, positive rational number, negative rational number, इनको represent जैसे करते हैं, इनकी property क्या है, यह हम जो थाला समझेंगे, तो हम इस exercise को भी करनेंगे, और आने आज exercise को भी करनेंगे, और एक बात जाने पे क्या, यह जो 0 है, यह भी rational number होता है, लेकिन 0 इसका नाइज़ तो negative rational और positive rational, 0 नाज़ नाज़ नमा होता है, और नाज़ पॉजिटिव rational नमा होता है, तो positive rational number में भी 0 को अग्जाब्वत नहीं देना है, negative rational नमा में भी 0 का अग्जाब्वत नहीं देना है, तो 0 is a hero, जो जो भी मैंने आपको समझाया, यह आपको अपनी note note में complete करना है, इससे करना है, पहनत करना है, और मुझे पुड़ा विश्मास से आपकर, कि आप ज़रू पहनत करेंगे, और मेरे पता है, इन टॉपनों को बहुत अच्छे करतेंगे, थैंक यू और वे लगसे देट.